हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। और आज का वीडियो cyclone पे होने वाला है। भाई बहन के रिश्ते को तार तार करके रख दिया उसके ऊपर। तो आज के वीडियो में आपको बहुत कुछ मिलेगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। इससे पहले मैंने एक वीडियो डाला है जो cyclone की वजह से क्रिएट हुई कंट्रोवर्सी है, है ना। इसी की वजह से सारे ब्लॉगर्स जो है वो आपस में लड़े भिड़े जाते हैं और ये मैडम साइड होकर अपने ऐसे नाचने वाले शॉर्ट्स बनाती है। तो वही आप लोगों को मैं बता चुकी हूँ उस वीडियो के अंदर कि वो पूरी कंट्रोवर्सी कहाँ से कैसे स्टार्ट हुई और कितनी गंदगी पे गई। और उन ब्लॉगर्स का कहना है कि हमारे वीडियोस टीवी पे चलते हैं और हमारे लोग मतलब हमारे वीडियोस को पूरा परिवार बैठ के टीवी पे देखता है। हमारे जो ब्लॉगिंग है वो पूरे परिवार के बीच होती है और इस तरीके की कहने की बातें हैं उनकी। तो आप वो वीडियो अगर नहीं देखा तो जाकर ज़रूर से देखना, इससे पहले ही अपलोड किया है मैंने। और इस वीडियो के अंदर बात करते हैं भाई बहन के रिश्ते को तार तार करके रख दिया कुछ लोगों ने। तो ये तार तार करने वाली कौन थी? ये केडी थी जिन्होंने भाई बहन के रिश्ते को तार तार कर दिया, because उनके हस्बैंड के साथ इस cyclone ने अपने भाई बहन के रिश्ते क्रिएट किए थे। Because जो cyclone है उसके सगे भाई कम पड़ गए थे, तो इसको लगा कि बाहर वाले भाइयों की ज़रूरत है, तो अभी रोड पे चलते फिरते लोगों को भी भाई बना लेती हूँ, because मुझे उनका घर बर्बाद करना है। अपने भाई का तो कर नहीं पाई क्योंकि भाभी दूर लेगी इसके भाई को, है ना। और दूसरा वाला अपनी फियांसी के साथ बिज़ी है तो उसको भी कुछ कर नहीं पाई, सिर्फ जाके होटल में खा पी के आई है। कोशिश तो इसने पूरी की लेकिन वहाँ पे आग लगी नहीं, ठीक है। अब जो बाहर वाले भाई हैं वो बेचारे दिमाग से पैदल हैं कि क्या है मालूम नहीं, है ना। या फिर ये हो सकता है कि वो इसकी पॉलिटिक्स समझते नहीं हैं, क्योंकि जानते नहीं हैं तो फिर पॉलिटिक्स समझेंगे कैसे। और जो घर वाले हैं उनको तो पता है कि भैया दिन रात क्या करती है, तो सब कुछ मालूम रहता है घर वालों को। तो घर वालों के सामने दाल गली नहीं तो बाहर वालों पे ही गला ली इसने, है ना। अब कई लोग ये भी बोलेंगे कि इसने ऐसा क्या किया, इसकी वजह से ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो हाँ, ये बात मैं भी कहूँगी कि बाहर वाला तो कुछ भी बोलता है, लेकिन जब आपके कान भरे जा रहे हैं और आप खुद ही नहीं उस चीज़ को समझ पा रहे तो फिर आपकी गलती है उसमें, दूसरे की गलती कम है और आपकी ज़्यादा है। लेकिन आपके पार्टनर को ये ज़रूर लगेगा कि भैया सामने वाले ने तुम्हारे कान भर दिए थे तो हमारा रिश्ता ख़राब हो गया, ये हो गया, वो हो गया, वो एक अलग बात है। लेकिन रियलिटी तो ये है कि कान भरने वाले तो आपके पास भी आते हैं, लेकिन आपने अपने कान भरवाए या नहीं भरवाए वो आपकी अपनी वो है, है ना। कंट्रोल होना चाहिए इंसान का अपने ऊपर कि भाई मेरे मेरे साथ कोई गलत कर रहा है तो मैंने उसको रोकना है कि मैंने उसके बातों में आना है, वो सब कुछ आपको खुद डिसाइड करना होता है।
ठीक है, तो अभी मैं इसको ये कहूँगी कि इसका कहना था कि जो मेरे से बातें कर रही थी, जो मेरे से उल्टा बोल रही थी, मैं उसको जवाब नहीं देना चाहती थी because मैं लड़ाई नहीं बढ़ाना चाहती थी। तो मैंने जाके उसके बंदे को फ़ोन किया, मैसेज किया और मैंने भाई करके बात की, ये शर्म नहीं आती तुम लोगों को, तुमने मेरे ऊपर करेक्टर पे उछाल दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। तो मैं ये कहूँगी कि तुम्हें ज़रूरत ही कौन सी थी जब तुम देख चुकी हो, समझ चुकी हो कि भैया इनका तलाक हो चुका है, तुम्हारा क्या मतलब बनता है उस आदमी को फ़ोन करने का, उसको मैसेज करने का। दूसरी बात रही बात लक्ष्मी की, लक्ष्मी के हस्बैंड को फ़ोन तुम कर रही हो किस बेसिस पे, किस बेसिस पे फ़ोन कर रही हो जब वो हस्बैंड उसका कभी वीडियोस में भी नहीं दिखाई देता। कभी तुमने उसको वीडियो में आकर ब-, आ, मतलब लक्ष्मी के हस्बैंड को कभी देखा है कि वो वीडियो में आकर कोई बात कर रहे हैं, कभी देखा है तुमने? तो जब वो इंसान सोशल मीडिया पे है नहीं तो तुम उसको फ़ोन करके मैसेजेस करके क्या दिखाने की कोशिश कर रही हो? फिर तो तुम यही कर रही हो कि हस्बैंड वाइफ में लड़ाई कर, क्रिएट करा देती हूँ, मैं आग लगा देती हूँ, वो बाद में इसको सुनाएगा कि भाई तू ऐसी चीज़ें कर रही है सोशल मीडिया पे, छोटा बच्चा संभालती है या पीछे से ये सब करती है, तो तू तो आग लगा रही है फिर, इसका मतलब है ना, ये तो आग ही लगा रही है ना फिर तो। दूसरी बात, केडी के हस्बैंड को फ़ोन करने का या मैसेज करने का क्या मतलब हुआ जब तुझे पता है कि वो दोनों अलग हो चुके हैं, आज की डेट में वो अपने घर रहते हैं, वो अपने रास्ते अलग हो चुके हैं दोनों के, आपस में एक दूसरे के साथ कोई किसी का कनेक्शन नहीं है, तो फिर तुम मामी लगी हो कि दोनों के गलती या तुम्हारी लड़ाई झगड़ा किसी एक से हुआ, तुम उसके घर में दूसरे के बंदे को फ़ोन कर रही हो जो बिल्कुल ही अलग दिशा में चला गया है। पहले तो उनका घर बर्बाद कर दिया, उसके बाद तुम्हें भाई बहन के अपने रिश्ते नज़र आ रहे हैं। मतलब तुम कैसी हो यार, सच में सोचने वाली बात है कि तुम्हें शर्म नहीं आती ये सब करते हुए। उसके बाद जब सब आपस में एक दूसरे से लड़ भिड़ जाते हैं तो तुम बोलते हो अरे यार मैं तो नॉर्मल वीडियोस डाल रही हूँ, मैं तो कुछ कर ही नहीं रही हूँ। मतलब सारी जगह तीलियाँ छोड़ छोड़ के आग लगा देती हूँ और उसके बाद बोलती हूँ भैया मैं तो कुछ कर ही नहीं रही। मैं तो ये कहूँगी कि तुम्हारे चक्कर में जो लो-, लोग लड़ते हैं वो बेवकूफ़ है मेरे हिसाब से तो, जहाँ तक मुझे लगता है, क्योंकि तुम्हारे आगे थ-, थप्पड़ बजाने चाहिए ना उन लोगों को, तो वो आपस में क्यों लड़ते भिड़ते हैं मुझे वो नहीं समझ में आती कि अब तक तो इसको बच्चा बच्चा समझ चुका है कि ये सोशल मीडिया पे क्या कांड कर रही है, तो आप लोग आपस में क्यों लड़ते हो, मुझे ये समझ में अभी भी नहीं आया है ना। चाहे वो आपका हस्बैंड हो, केडी का हस्बैंड हो, चाहे वो लक्ष्मी का हस्बैंड हो, तो लक्ष्मी का हस्बैंड तो चलो एक बार को वो सोशल मीडिया पे कभी है ही नहीं, तो उस बंदे को तो थोड़ा उतना नॉलेज है भी नहीं कि ये औरत कैसी है, लेकिन केडी के हस्बैंड को तो मालूम है ना कि भाई कैसी है ये लेडीज़। तो जब वो कान भर रही है तो वो अपने कान भरवा क्यों रहे हैं? जब इसका फ़ोन आ रहा है तो फ़ोन ही ना उठाओ, मैसेज आ रहा है मैसेज ही मत देखो, ब्लॉक मारो इसको। क्यों रखा हुआ है आप लोगों ने इसको अपने उसमें कि भाई मैसेज कर रही है तो हाँ भड़का रही है तो भड़क लेते हैं थोड़ा, क्यों? ज़रूरत ही नहीं होनी चाहिए ना। और अगर आप भड़कने के लिए तैयार हो तो सामने वाला तो भड़काएगा भड़काएगा, फिर उसमें सामने वाले की गलती कोई हुई? आप एग्री हो कि हाँ हाँ हमें भड़कना है तो सामने वाला तो कान भरेगा भरेगा।
है ना। तो मैं ये कहूँगी कि जब आप दोनों एक हो जाओगे ना तो फिर आपके रिश्ते में कोई तीसरा घुस नहीं पाएगा। मारो इसके दो चार थप्पड़, सीधी हो जाएगी उसी दिन। मैं तो यही कहती हूँ सीधे सीधे लफ्ज़ों में, बिकॉज इसका रायता बहुत ज़्यादा हो रहा है। ये नहीं कि एक दिन दो दिन। अभी देखो सास वाला जो टॉपिक आ रहा है, आप लोगों को लग रहा है कि वो सास वाला टॉपिक जेन्युइन है? मतलब इतनी शर्म नहीं आती कि जो इंसान दुनिया में नहीं है उसके बारे में इतनी बातें बोले जा रही है, बोले लिखे जा रही है, लिखे जा रही है, बोले जा रही है, है ना, कि मैं इमेजिन कर रही हूँ। इमेजिन नहीं कर रही भैया, तू परेशान कर रही है उस बंदे की आत्मा को कि वो इंसान अभी है नहीं तो तू बार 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 उसको याद कर रही है, बुला रही है, और फिर जब कुछ ऐसा सच में हो जाएगा तो तेरी हालत बिगड़ जानी है, फिर तूने आके रोना धोना मचा देना, ऐसा हो गया वैसा हो गया, ये हो गया वो हो गया, है ना। उसके बाद अभी अब इसकी सास को देख लो, वो बेचारी आराम से अपने लाइफ जी रही है, उनको कोई मतलब नहीं है, वो सोशल मीडिया पे भी नहीं है। ये उनको भी टॉर्चर कर रही है, उनको भी परेशान कर रही है कि लो जी मेरी सास आ गई नजफगढ़ से, लो मेरी बात कर लो मेरी सास से। और सास के कहती है हाँ माना मैंने, मेरी बहू ऐसी है, मेरी वैसी है, बच्चा पाल रही है मेरी सास। <laughs> मतलब सास की बातें सुन के तो मेरी और हंसी छूट जाती है कि भैया ये क्या ही चल रहा है। एक बात होती है इंसान की सोचने वाली कि इंसान क्या कर रहा है और ये क्या कर रही है इसकी लाइफ में। जो लोग बोलते हैं ना इसके वेल विशर है हम, मैं उन्हीं लोगों से बोलना चाहूँगी कि आप लोग बताओ कि कल को कभी इसकी रिश्ते की बात हुई, शादी की बात हुई, कोई करेगा इससे शादी? भैया लोग करने वाले भी होंगे ना तो भी धक्का मार के चले जाएंगे। कल के वीडियो में इसकी मैंने सुना था, कह रही थी आजकल के डेट में शादी करना बहुत मुश्किल नहीं है, मैं भी कर सकती हूँ, मैं भी कोई लड़का पसंद कर लूँ, कौन नहीं मुझे पसंद करेगा, मैं सुंदर हूँ, मेरे पास उम्र से ज़्यादा का मकान है, मतलब मेरी इकतीस साल उम्र है, मेरे सत्ताईस लाख का मकान खड़ा कर लिया अपना, है ना, इस तरीके की बातें बोल रही थी। तो मैं ये बोलूँगी कि फिर तू अपने आप को शादी करने जा रही है या फिर तू अपने आप को बेचने जा रही है कि तू ये बता रही है कि भाई मेरे पास इतनी प्रॉपर्टी है, मैं सुंदर हूँ, मैं ऐसी हूँ, मैं वैसी हूँ, हर चीज़ है मेरे पास, मैं हर चीज़ कर रही हूँ अपनी लाइफ में, कौन मुझसे शादी नहीं करेगा। तो अगर पैसों के बदले तू शादी करना चाह रही है तो, तो फिर तू डील कर रही है, फिर तू शादी कोई कर रही है, फिर तू ये क्यों बोल रही है कि मेरी भी शादी हो सकती है? शादी नहीं होती, शादी का मतलब शादी होता है, डील करना नहीं होता, समझ में आई? तो ये पहले तो अपने दिमाग में क्लियर कर कि भाई क्या तुझे चाहिए, डील करनी है कि शादी करनी है, लाइफ आगे कैसे निकालनी है, ठीक है। उसके बाद आके लोगों को लेक्चर देना और भाई बहन के रिश्ते का पूरा बताना कि भाई बहन का रिश्ता तार तार हो गया, कितना तारे निकली हैं उसमें से, फिर हमें समझ में आएगा, है ना। तो चलिए आज का वीडियो, इसका वीडियो एंड करते हैं यहीं पे। बाकी आज जितने भी वीडियोस आए हैं मैंने देखे नहीं, मैं थोड़ा बाहर थी, रात से मैं फंक्शन पे थी और अभी मैं वापस आई हूँ आज। तो मैं वीडियो जैसे जैसे देखूंगी आप लोगों के साथ पूरा reaction शेयर करती जाऊंगी और आप लोग देखते रहना, बेल नोटिफिकेशन कॉल पे रखना, जितने भी वीडियोस आएंगे पूरा भरपूर प्यार देना। आजकल आपका प्यार थोड़ा कम हो रहा है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, प्यार देना। और मैं मिलती हूँ आपको अगले वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।